हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी फैमिली में खुश होंगे। तो आज है दिन चौदह फरवरी और आज का दिन बहुत ही बुरा दिन था हमारे देश के लिए, क्योंकि आज ही के दिन चालीस जवान शहीद हुए थे पुलवामा अटैक में। और कितनी ही माताओं की गोद सोनी हुई थी, उनके बेटे शहीद हुए थे और कितनी ही औरतों के विधवा हुई थी और कितने ही बच्चे अनाथ हुए थे। और हमारे देश के वो चालीस जवान जो शहीद हुए थे पुलवामा अटैक में, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे और उनके परिवारों को सहारा दे। और ये है सुबह का टाइम, मैं बना रही हूँ खाना, कुकर में बन रही है अरहर की दाल और एक चूल्हे पे रखा हुआ दूध गर्म हो रहा है और मैं काट रही हूँ कान्हा जी को भोग लगाने के लिए पपीता और सेब। और आज मैं नहाई नहीं हूँ क्योंकि मुझे करनी है आज छत की सफ़ाई और राजा के पापा नहा धो के वो करेंगे पूजा और वो कान्हा जी को भोग लगा के और फिर यही वो खुद खा लेंगे। और यहाँ पर देखिए मैं, मैंने दोनों चीज़ें काट ली हैं, मैं ये आपको दिखा रही हूँ। और इधर देखिए राजा के पापा कर रहे हैं पूजा, जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं आज सुबह नहाई नहीं, मैंने पूजा करी नहीं है, तो आज राजा के पापा की ड्यूटी है पूजा करने की, क्योंकि मुझे छत की सफ़ाई करनी है। और यहाँ देखिए मैंने भोग रख दिया है, वो पूजा करके लगा देंगे भोग। और यहाँ पर देखिए दाल मेरी बन गई है और मैंने उसमें तड़का लगा दिया है। तड़का लगाया है मैंने हरी मिर्च, जीरा और हींग का, सादा तड़का ही लगाती हूँ मैं। और यहाँ पर सेकने लगी हूँ मैं अब रोटी। और मैं जल्दी जल्दी खाना बना के फिर मैं लगूँगी छत की सफ़ाई पे, क्योंकि छत की सफ़ाई हुई नहीं है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था पहले वीडियो में कि मौसम बहुत ठंडा होने की वजह से सारे काम रुके हुए थे। तो क्या कहते हैं, यहाँ पर देखिए मेरा खाना बन रहा है और राजा के पापा तैयार होके रेडी होके आज आ गए हैं और देख रहे हैं, खाने का इंतज़ार कर रहे हैं। और पहले मैं निकालूँगी अपने कन्हैया के लिए भोग, और कन्हैया को भोग लगा के राजा के पापा ही भोग लगा देंगे। उसके बाद में राजा के पापा को खाना परस दूँगी। और यहाँ देखिए राजा के पापा खड़े हैं, कन्हैया को भोग लगाने के लिए ले गए हैं थाली। अब वो लगा लगा देंगे तो ही मैं परस दूँगी उनके लिए खाना। और सुबह को तो इतनी भागम भाग, इतनी जल्दी जल्दी होती है। और यहाँ पर देखिए मैंने लगा दिया है राजा के पापा का भी खाना।
और वो खाना खाने लगे हैं और मैं उनके लिए गरम गरम रोटी सेक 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 के देती जा रही हूँ। और राजा भी अभी कोई काम बैठक में वहाँ राजा करता है इस टाइम, पापा के जूते वगैरह पॉलिश वॉलिश saafsafai करता है। और राजा के पापा जा चुके हैं तहसील को। और मैं उनके जाने के बाद अब चाय पीने बैठी हूँ, एक सुकून भरी चाय। और चाय पीने के बाद मैं आ गई हूँ अब छत पर। और यहाँ देखिए मैं लग गई हूँ सफाई करने पे। और देखिए धूप कितनी तेज़ है, बहुत तेज़ धूप है। और मैं अपने लग गई हूँ काम से। और साफ छत भी मेरी बहुत गंदी पड़ी थी, इसको साफ़ करने में भी बहुत टाइम लग जाएगा। तो देखिए मैं लग गई हूँ saafsafai करने पे। और अकेले होते हैं घर में तो बहुत ज़्यादा काम की बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है। अगर घर में खाने पीने का देखो तो ऊपर की saafsafai रह जाती है और saafsafai करो तो खाना पीना रह जाता है, एक ही काम हो पाता है। और देखिए मैंने राज मनु के बर्थडे पे कराई थी कथा, तो उसमें मैंने ये चादरें बिछाई थी, तो ये चादरें मैंने सुबह ही धो के रख दी थी। और यहाँ पर देखिए बंदरों ने कितना आतंक मचा रखा था, सारे गमले मेरे गिरा गिरा के तोड़ दिए हैं, पौधे भी तोड़ दिए हैं। ये ठंड में छत पे कमाते थे तो इस वजह से बंदरों ने बहुत ही ज़्यादा आतंक मचा रखा था। देखिए मैंने ये सारे गमले ईंटों पे रख रखे थे और बंदरों ने सब गिरा गिरा के गमले भी तोड़ दिए और सारे पौधे भी तोड़ दिए। उन्हें कुछ खाने को नहीं मिल रहा तो पौधे के पत्ते ही तोड़ तोड़ के खाए उन्होंने, सब डाली तोड़ दी, सब बहुत बुरी तरह सत्यानाश कर दिया पेड़ पौधों का। और यहाँ देखिए अब मैं सारे गमले उठा उठा के अब मैं दूसरी जगह रख रही हूँ, आगे ईंटों पे नहीं रखूँगी, नीचे रखूँगी जिससे गिराए नहीं। और अभी तो मैं ये ऐसी थोड़े से सही करके रख दे रही हूँ, फिर बाद में एक दिन मैं गमले खरीद के लाऊँगी और इनकी मट्टी चेंज करके मट्टी और गोबर की खाद ला के वो सब मिला के तब मैं पौधों को सही करूँगी। उसकी भी वीडियो मैं आपको एक बनाऊँ, एक वीडियो बनाऊँगी और आपसे शेयर करूँगी मैं। तो यहाँ पर तो अभी मैं देखिए थोड़ा बहुत सही करके और मैं यहाँ पर ये गमलों को रख दे रही हूँ। और मुझे फूल पौधों को लगाने का बहुत शौक़ है, शुरू से बहुत शौक़ है मुझे। मेरे मैके में भी बहुत पौधे वगैरह लगाते, फूलों की बगिया वगैरह लगाने का शौक़ है। सब हम सब भाई बहनों को, हमारे मम्मी पापा को बहुत शौक़ था शुरू से ही, ऐसे हम लोगों को शौक़ है। तो मैंने शुरू से यहाँ पर जब से मैं शादी होके आई तब से ही मैंने यहाँ पे पेड़ पौधे लगा रखे हैं। लेकिन आज जब ये बंदर नुकसान कर देते हैं ना तो बहुत ही दुख होता है कि इतनी मेहनत पे पानी फेर देते हैं। तो यहाँ देखिए मेरी अब है ये शाम का टाइम और मेरी पूरी छत हो चुकी है साफ़। यहाँ देखिए तुलसा जी मेरी ये सूख गई थी तो ये मैंने दोबारा से मट्टी बदल के दोबारा सही कर दी है। और देखिए मैंने पौधे यहाँ पे लगा दिए अपने।
और देखिए मेरी छत हो चुकी है बिल्कुल क्लीन। और सब अब देखिए अब कितनी सुंदर लग रही है। और शाम का टाइम था, राजा के पापा तहसील से आ गए थे तो और राजा दोनों ही फिर छत पे ही आ गए। मेरे को नीचे ना देखा देखा कि मैं ऊपर हूँ तो राजा के पापा भी ऊपर आ गए और राजा भी ऊपर आ गया था। और अब वो जाने लगे हैं नीचे, कह रहे हैं चाय बनाओ। मेरे हाथ सन रहे थे तो मैंने राजा से ही कह दिया, बेटा तू चादर तय कर दे तो वो चादर तय कर रहा है और हम इसके बाद पहुँचेंगे नीचे। और मैं थक बहुत गई थी, इसलिए मैंने खाना बनाया नहीं, हमने खाना कर दिया ऑर्डर। और इसी के साथ मैं इस ब्लॉग का यहीं पे एंड करती हूँ, फिर मिलती हूँ आपसे एक और नए ब्लॉग में, तब तक के लिए राधे राधे।